नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Vivahsukh के बारे में। ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि आपको जान लेनी बहुत ज़्यादा आवश्यक है, ऐसी कौन सी मान्यता है जो कि जैसा हम समझते हैं उतना सही नहीं है। सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि जब भी अरेंज मैरिज होती है तो विवाह के बारे में कुंडली देखी जाती है और उसमें कुंडली मिलान किया जाता है, मांगलिक है या नहीं वह देखा जाता है। उसी प्रकार चंद्र जो ग्रह है वो कौन से राशि नक्षत्र में है उसके आधार पर बहुत सारी जो बातें होती है वो कही जाती है। या फिर यदि मांगलिक है तो फिर शनि कहाँ पर है, सामने वाले जो कुंडली है उनका शनि कहाँ पर है और उससे आपका जो मांगलिक दोष है वो पूरी तरह से जा रहा है या नहीं, या फिर जो जो सभी बातें पूरी तरह से इसके बारे में डिस्कस किया जाता है, जानकारी ली जाती है। लेकिन इसके आगे भी एक जो बात है जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है Vivahsukh के मामले में, क्योंकि Vivahsukh के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है उसके बारे में ज़्यादा डिस्कशन नहीं होती, उसके बारे में ज़्यादा देखा नहीं जाता और वो सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि ज्योतिष में हर जो ग्रह होता है वह हर ग्रह का अपना अपना एक कारक भाव होता है, कारकत्व फल वो देता है और वो जो कारकत्व फल होता है वो उसी ग्रह से ग्रह से देखा जाता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपकी जो राशि है वो आपके राशि के आधार पर आपका जो पूरा जीवन है उसके बारे में कहा जा सकता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। ये बात जान लो क्योंकि सिर्फ और सिर्फ राशि के आधार पर आपका जो पूरा जीवन है वो नापा नहीं जाता। नहीं तो जीवन में या फिर संसार में सिर्फ बारह प्रकार के ही लोग होते हैं, जैसे कि बारह प्रकार की राशियां हैं या फिर जो सत्ताईस नक्षत्र है वो सत्ताईस नक्षत्र की तरह ही लोग होते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं, हर एक जो व्यक्ति होता है वो अलग-अलग होता है। तो उसी के चलते व्यक्ति के जीवन में जो कारक भाव होता है वो हर एक ग्रह का अपना अपना एक डिपार्टमेंट होता है, अपना अपना एक कारक भाव होता है। और यदि वो ग्रह आपके कुंडली में किस प्रकार से है, कौन से राशि नक्षत्र में या फिर उसकी दैनिक गति किस प्रकार की है, उसी प्रकार वो अन्य ग्रह के साथ कौन से योग में है, जिसे हम आस्पेक्ट भी कहते हैं, वो जान लेने के बाद उस ग्रह के जो कारक भाव होते हैं उसके बारे में आपको फल किस प्रकार के बनेंगे, पॉजिटिव मिलेंगे, नेगेटिव मिलेंगे, उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में चर्चा की जा सकती है। उसी तरह Vivahsukh के बारे में भी ये जो ग्रह है वो जो ग्रह सबसे महत्वपूर्ण जो वेटेज है उसको वो है शुक्र। शुक्र ग्रह आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण ग्रह हो जाता है Vivahsukh के लिए। हालांकि शुक्र के लिए, शुक्र के साथ आप बाकी जो भी बातें हैं वो भी देख सकते हैं, जैसे कि शुक्र के आधार पर आपका जो रहन सहन है, क्लीननेस, नीटनेस, फैशन के प्रति आपका जो आकर्षण है, अट्रैक्शन है, वो देखा जाता है। उसी प्रकार आप में जो लैंगिक सुख का जो आकर्षण होता है, भिन्न लिंग व्यक्ति के प्रति जो आकर्षण होता है, जो डेवलप होता है आप, आपके मन में, वो किस प्रकार के है, उसकी इंटेंसिटी किस प्रकार की है, आप वो दिखावा करते हो या फिर आपके मन में होता है या फिर आप पूरी तरह से न्यूट्रल हो, या फिर आपके जीवन में लैंगिक सुख थोड़ा अलग है, मतलब जैसे हम कहते हैं थर्ड जेंडर वाला, तो उस प्रकार की जो सभी बातें हैं वो बातें शुक्र से काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखी जा सकती है। इसी वजह से और जो शुक्र है वो शुक्र विवाह के सुख के लिए भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है कि आपको Vivahsukh कैसे मिलेगा, कब मिलेगा, किस तरह से मिलेगा। हालांकि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो भी किस प्रकार के होंगे, उनका नेचर किस प्रकार का होगा, उनकी चाहत किस प्रकार की होंगी, उनका अट्रैक्शन किस प्रकार का होगा, उनके एक्सपेक्टेशन किस प्रकार की होंगी, ये जो सभी बातें सभी बातें शुक्र से हम जान पा सकते हैं। और उसी प्रकार इसी के संदर्भ में हर, हर एक राशि में जो शुक्र है उसकी जो फल है वो किस प्रकार के हो सकते हैं उसके बारे में भी डिटेल में कहा जा सकता है। अब यहाँ पर हम जैसे चर्चा कर रहे हैं कि शुक्र के जो मायने होते हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। जैसे कि शुक्र कौन से राशि में है, कौन से नक्षत्र में है, उसकी जो दैनिक गति है वो किस प्रकार की है, उस दैनिक गति भी काफ़ी ज़्यादा मायने रखती है। यदि, यदि उसकी जो दैनिक गति है वो काफ़ी कम है, हालांकि जो शुक्र की मैक्सिमम दैनिक गति होती है वो एक अंश चौदह कला होती है, उससे काफ़ी ज़्यादा कम होगी तो भी, या फिर ये जो शुक्र ग्रह है ये शुक्र ग्रह अस्तंगत होगा या फिर स्तंभी होगा या फिर वक्री होगा तो भी आपके कुंडली में जो Vivahsukh का जो मामला है वो काफ़ी कम हो सकता है। उसी प्रकार से नवमांश कुंडली भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं कि नवमांश कुंडली के सप्तम भाव में कौन से ग्रह है या फिर नवमांश कुंडली में जो शुक्र है वो कौन से नवमांश में है, या फिर वृषभ या फिर तुला नवमांश में ऐसे कौन से ग्रह है जो कि आपके Vivahsukh के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकते हैं। अभी ये तो जो मैंने बात कही काफ़ी ज़्यादा सूक्ष्मतम हो गई, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो आपकी कुंडली में शुक्र का जो महत्व है वो Vivahsukh के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। अब ये जो शुक्र है राहु, केतु, हर्षल, नेपच्यून, मंगल, शनि या फिर सूर्य के साथ होगा तो भी आपके विवाह जीवन में बहुत सारे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। उसी प्रकार यदि ये जो शुक्र है चंद्रमा के साथ है, गुरु के साथ है, बुध के साथ है, तो भी यह जो शुक्र है उसके जो परिणाम है वो काफ़ी अलग थलग हो सकते हैं। अब यहाँ पर जो हम Vivahsukh के बारे में बातचीत करें तो मोटे तौर पर अगर, अगर कहा जाए तो ये जो शुक्र है, ये जो, ये जो शुक्र आपके कुंडली में कौन से राशि में है और कौन से ग्रह नक्षत्र में है, यह जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। और हम क्या करते हैं, हम जो बाकी सभी जो बातें हैं वो कर लेते हैं, मतलब विवाह गुण मिलन कितना। अब यहाँ पर और एक बात मैं कहना चाहूँगा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि विवाह गुण मिलन मतलब हम कोई परीक्षा नहीं देने जा रहे हैं कि जितने ज़्यादा गुण उतने अच्छा आपका Vivahsukh होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। कभी-कभी यह भी जा-, देखा जाता है कि बत्तीस गुण होंगे, छत्तीस गुण होंगे, फिर भी डिवोर्स हो जाता है या फिर, फिर भी काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम तक जो बातें होती है वो देखी जाती है। तो ऐसा बिल्कुल भी ना माने या फिर बिल्कुल भी ये नहीं करना कि, अ, आपके जो गुण है वो काफ़ी अच्छे तो Vivahsukh आपको मिलेगा। तो ये बातें जान लीजिए कि विवाह गुण मिलन तो है, क्योंकि विवाह गुण मिलन होता है वो चंद्रमा के आधार पर होता है और जो चंद्रमा होता है वो आपका नेचर दिखाता है कि आपका नेचर किस प्रकार का है। लेकिन शुक्र के जो मैंने बातें कही कि Vivahsukh और आप-, आपका जो लैंगिक जो आकर्षण है, क्योंकि विवाह जो है उसके विवाह करने के पीछे लैंगिक सुख भी बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है, तो उसमें भी आपकी कंपेटिबिलिटी किस प्रकार की है तो वो भी शुक्र से बहुत अच्छी तरीके से देखी जा सकती है। इसीलिए शुक्र जो ग्रह है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है, वो कौन से राशि में है, कौन से नक्षत्र में, ये जो बातें हैं काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। तो अब से यह बिल्कुल भी ज़्यादा मतलब आप इसे तो दे सकते हो, उसके बारे में सोच सकते हो कि गुण कौन से है या फिर मांगलिक है कि नहीं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात होती है शुक्र के बारे में। आपके इसके संदर्भ में विचार क्या है, आपके अनुभव क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना।